नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK. एक लगातार जब से सपा बसपा का गठबंधन हुआ है, तमाम लोग जो है, मैं कल प्रेस क्लब में था तो पत्रकार लोग जो सवर्ण पत्रकार हैं वो मस्खरी कर रहे थे कि मायावती टिकट बेच रही है, उनके टिकट की कीमत 10 करोड़, 5 करोड़, 20 करोड़, 16 करोड़ है। तो मैंने पूछा कि अच्छा भैया एक बात बताइए कि चुनाव में तो सारी पार्टियां खर्चा करती हैं, तो ये BJP CONGRESS के पास पैसे कहाँ से आते हैं, या सवर्ण जो दल है उनके पास पैसे कहाँ से आते हैं? तो उन्होंने कहा कि कॉर्पोरेट उनको चंदा देता है, अंबानी, अडानी, तमाम छोटे बड़े बिजनेसमैन, चना बेचने वाले से लेकर पंखा बनाने वाले तक। मैंने कहा कि तो भैया ये लोग सबको चंदा देते हैं? तो नहीं, ये लोग CONGRESS BJP लेफ्ट को भी चंदा देते हैं, नवीन पटनायक को भी चंदा देते हैं, और मायावती मुलायम अगर सत्ता में हो तो थोड़ा बहुत कुछ लेने के बदले में तो नहीं देते हैं। मैंने कहा तो फिर क्यों चंदा देते हैं, इससे क्या फ़ायदा होता होगा उन लोगों को? उनकी विचारधारा मजबूत होती है, उनको तो वो फ़ायदा चंदा देते हैं और पार्टी से जब पार्टी सत्ता में आती है तो अपना काम करवाते हैं। मैंने कहा तो अच्छा बताइए, इन पार्टियों के खिलाफ जो और पार्टी, मुलायम सिंह की पार्टी, अखिलेश यादव की पार्टी, मायावती जी की पार्टी और तेजस्वी यादव की पार्टी चलती है, ये कैसे चलती है? तो अब उन्होंने कहा कि ये तो बड़ा सवाल है कैसे चलती है। मैं बता रहा हूँ आपको कैसे चलती है, मैं बता रहा हूँ आपको। मान्यवर साहब ने एक एक रुपये लेकर ये पार्टी खड़ी की थी। उसके बाद जिस तरह से बहन BSP सुप्रीमो मायावती ने देश भर में बहुजन समाज को स्टैब्लिश किया है, चुनावी रैलियां करते हैं, उसके लिए वो पार्टी के जो कैंडिडेट होते हैं और कार्यकर्ता होते हैं उनसे हर महीने या साल के हिसाब से चंदा लेती हैं। आप सोचिए कि अगर आप चंदा नहीं लेंगे तो एक चुनाव लड़ने का खर्चा कितना होता है। मैंने ये भी कहा कि अच्छा एक बात बताइए कि जो लोग पैसा देते हैं वो कौन लोग होते हैं इन पार्टियों में? तो सवर्ण कैंडिडेट से पैसा देते हैं पार्टी फंड के नाम पर। लेफ्ट पार्टियां भी ऐसी चलती है जो उनके एमएलए बनते हैं वो चंदा देते हैं। इस देश में, इस यूपी जैसे राज्य में एक भी SC ST OBC minority का आदमी नहीं है जो 50 करोड़ रुपए चंदा पार्टी फंड में दे सके। न बिजनेसमैन है, न अमीर है, न MODI है, न माल्या है, न नीरव MODI है, न अंबानी है, न अडानी है। तो सवाल पैदा होता है कि ऐसी पार्टियां चलती कैसे है? तो एक बड़ी साजिश होती है, जैसे मैं बार बार कह रहा हूं कि आप ही के नेता को भ्रष्टाचारी बताया जाता है, आप ही के नेता को जेल में डाला जाता है और आप ही के दिमाग में भर दिया जाता है कि आपकी नेता चोर है। उसी तरह से लगातार अब कोशिश हो रही है कि मायावती टिकट बेच रही हैं, इनसे पूछिए कि तुमने तो पूरा मुख्यमंत्री बेच देता होता है। सोचिए जो पार्टी को बिजनेसमैन चंदा देता होगा वो बाद में क्या क्या करवाता होगा। और अगर अखिलेश, तेजस्वी या मायावती लोगों के चंदा से, अपने कैंडिडेट के चंदा से, अपने उम्मीदवार से चंदा लेकर पार्टी चला रही हैं, तो वो तो उम्मीदवार और उनके बीच की बात हुआ, कोई बिजनेसमैन तो आपको बेचने नहीं देगा। शायद इसी का नतीजा था कि BSP सुप्रीमो मायावती ने जब वो 5 साल के लिए फुल फ्लेज चीफ मिनिस्टर बनी तो उन्होंने बड़ी बड़ी लकीरें खींची। उन्होंने यूनिवर्सिटी बनवाए, उन्होंने सावित्रीबाई फुले इंटर कॉलेज बनवाया, उन्होंने मान्यवर कांशीराम अस्पताल, मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल बनाया, उन्होंने हर जिले में कांशीराम आवास योजना बनाई, उन्होंने बहुजनों के आइकॉन को एस्टैब्लिश किया, लखनऊ हो नोएडा हो, उन्होंने पूरे लखनऊ को अम्बेडकरमय बुद्धमय बनाया। ये सब कैसे हुआ? क्योंकि उन पर कॉरपोरेट का दबाव नहीं था, क्योंकि उन्होंने कॉरपोरेट से चंदा नहीं लिया था। तो ये पार्टी, और एक बात मैं बहुजन समाज के लोगों से कहना चाहता हूँ, आप 500 लोग की एक मीटिंग बैठा के देखिए कि कितना खर्चा आता है, और ये सिस्टम क्या आपको सपोर्ट करता है, ये समाज आपको सपोर्ट करता है, क्योंकि ये समाज संसाधन विहीन है। मैं तो फिर भी कह रहा हूँ, जो लोग भी चंदा लेके तमाम सामाजिक आंदोलन चला रहे हैं उनको शुक्रिया, जो लोग चंदा लेके पार्टी चला रहे हैं उनका भी शुक्रिया, क्योंकि बहुजन समाज के पास ना पैसा है ना कोई बिजनेसमैन है, तो पार्टी चलेगी कैसे? इस देश के किसी भी एयरपोर्ट पर जाइए, वहाँ 10, 20, 40, 50, 100 100 जो है वो प्राइवेट प्लेन जो है वो हैंगर रहते हैं, लगे हुए रहते हैं। क्या एक भी SC ST OBC minority का है? कोई जेट, कोई एयरलाइंस आपका है? कोई कंपनी आपकी है? आप बिजनेस में कहाँ हैं? आपके पास 5 स्टार होटल का चेन है? क्या है आपके पास? और अपने ही लोगों को लालची कहना, चोर कहना, ये आपको सिखाया जाता है। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि ये बिल्कुल चुनाव से पहले साजिश है कि BSP सुप्रीमो मायावती को बदनाम किया जाए, इसलिए सावधान रहिए। और मैं बार बार कह रहा हूँ, BSP में 100 ब्राह्मण भी आ जाएगा ना तो वो जय भीम बोलेगा, और BJP में 100 दलित भी चले जाएंगे तो वो जय श्री राम बोलेंगे। ये बात होती है लीडरशिप में कि लीडरशिप किसके हाथ में है। जिसके हाथ में लीडरशिप होगी उसकी तूती बोलेगी। BSP के राज में ऐसा नहीं हो सकता है कि दलितों का एफआईआर दर्ज ना हो। BSP के राज में ऐसा नहीं हो सकता है कि किसी बहुजन के खिलाफ अत्याचार हो और कुछ ना हो। तेजस्वी के राज में, अखिलेश यादव के राज में, इसलिए मैं कह रहा हूँ SC ST OBC minority के लोगों को अपनी पार्टी चुननी चाहिए, अपनी लीडरशिप चुननी चाहिए और इन अफवाहों से बचिए, क्योंकि इस पर लगातार काम होगा। और वो कई तरीक़ों से काम करते हैं, वो SOCIAL MEDIA पर काम करते हैं, वो कानों कान बात करते हैं और अपने ही समाज के लोगों को बदनाम करते हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ, इस देश में एक बार मायावती को फुल फ्लेज मौका मिला है, 2 बार लालू यादव को 3 बार मौका मिला, लेकिन उनको जेल वेल में फंसा के रखा गया। लेकिन इस देश में बहुजनों के लिए जो भी किया है वो बहुजन समाज के नेताओं ने किया है, इसलिए आपको अपने नेताओं के साथ बना रहना चाहिए। ये वीडियो कैसा लगा, हमारी राय से आप सहमत हैं, असहमत हैं, कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें। NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।